Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और एकदम स्वस्थ होंगे अपने घरों में। और अभी सुबह का टाइम हो रहा है और मैं आ गई हूँ सीधा छत पे कपड़े डालने के लिए। और सुबह सुबह बहुत बहुत अच्छा लगता है छत पे आके और एकदम ठंडा ठंडा मौसम। तो सूर्य अभी उदय हो रहा है, हुआ नहीं है मतलब पूरा अच्छे से। और बस पूजा वगैरह मेरी हो चुकी है। तो मंडे भी है आज, मंडे का फास्ट है। और साथ में आप सभी को फागुन लास्ट पूर्णिमा की आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं, क्योंकि कुछ महिलाएं व्रत भी करती हैं पूर्णिमा का, मैं नहीं करती हूँ। और मुझे कमेंट भी आते हैं कि क्या आप व्रत करते हो? मैं व्रत नहीं करती हूँ पूर्णिमा का, लेकिन जो बहनें व्रत करती हैं उनके लिए बहुत सारी शुभकामनाएँ। तो जी अभी ये दूसरे दिन का क्लिप है और अभी मॉर्निंग का टाइम हो रहा है, सुबह के पाँच बजे मैं उठ चुकी थी। और जैसा कि अभी होली की साफ़ सफाइयाँ चल रही हैं तो बस थोड़ा थोड़ा जो भी काम होता है वो मैं सुबह में निपटा लेती हूँ। दिन में साफ़ सफाई करना मुश्किल हो जाता है छोटे बच्चों के साथ, तो ज़्यादातर सुबह को ही साफ़ सफाई का काम होता है। और एक दिन में सारी साफ़ सफाई नहीं कर करती हूँ मैं, थोड़ा थोड़ा करके करती हूँ। यानी एक दिन कोई और काम कर लिया, एक दिन डस्टिंग कर ली और पर्दे धो लिए। तो पर्दे भी मैंने धीरे धीरे करके सारे धुल ही चुके हैं, बस थोड़े से रह गए थे, तो वो भी आ, सोच रही हूँ होली पे या होली से एक दिन पहले ही धो दूँगी। और शिवरात्रि पे वैसे तो मैंने पर्दे धो दिए थे, तो ज़्यादा इतनी धूल आती नहीं है अंदर जब बंद रहता है तो, लेकिन जो बाहर वाला कमरा है वहाँ पे बहुत ज़्यादा धूल आती है हमारे यहाँ पे, तो बस वहाँ के मैं पर्दे धुलने के लिए रह गए हैं। और अभी मैं ध्रुव को नहला देती हूँ। तो नाश्ता हो चुका है हम लोगों का। नाश्ते में ज़्यादा कुछ नहीं मैंने बनाया, बस ब्रेड सेक लिए थे और साथ में एक एक कप चाय ले ली थी। तो बस हल्का फुल्का नाश्ता हो चुका है। उसके बाद ध्रुव को नहला देती हूँ। और एक सिस्टर का मुझे कमेंट आया था कि दीदी आपके यहाँ पे अभी तक ठंड हो रही है, जो आप स्वेटर पहनते हो, और जो लास्ट वाला ब्लॉग मेरा आया था उसमें हम लोगों ने स्वेटर पहना हुआ था, इसीलिए शायद उन्होंने ऐसा कमेंट किया था। तो जी हाँ, हमारे यहाँ पे अभी ठंड हो रही है और इतनी ठंड है कि अभी एक लेयर हम पूरे दिन पहन सकते हैं। और बाकी घर के अंदर तो बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडा ही है अभी। और धूप काफ़ी तेज़ होती है दिन में, मतलब धूप में बैठने वाली अभी ठंड अब नहीं रही है ठंड, लेकिन घरों के अंदर बहुत ज़्यादा ठंड है हमारे यहाँ पे। तो जी ध्रुव नहा लिया है और मैंने इसके लिए बनने रख दी थी धीमी धीमी आंच पे काली दाल की खिचड़ी। तो इसको ये बहुत पसंद है, बचपन से ही बहुत पसंद है, और इसको मैं ये दे दूँगी। और साथ में एक मैंने एक दो ऑरेंज छील लिए हैं, तो मैं ऑरेंज खा लिए हैं मैंने और ध्रुव ने खा लिए खिचड़ी। और अभी टाइम लगभग हो रहा है शाम के चार साढ़े चार बज रहे हैं। तो बस मैंने डिनर की यहाँ पे तैयारी कर दी है। और खाने में मैंने कुछ नहीं खाया था दिन में, सुबह में बस वही ऑरेंज खा लिए थे और सुबह को ब्रेड खा लिए थे एक दो चाय के साथ। तो मुझे लग रही थी भूख, और मैंने सोचा कुछ हेल्दी सा बना लेती हूँ, तो बस मैंने यहाँ पे एक थोड़ा सा सूजी और बेसन डाल के इसमें थोड़ी सी प्याज चॉप करके डाली है और और थोड़ा सा डाल दिया है इसमें मसाले, यानी हल्की सी चिली वगैरह और हल्दी वगैरह डाल के बना लूँगी इसका चीला, ताकि ध्रुव भी खा ले थोड़ा सा। तो तवा गरम कर लिया है, उसके ऊपर से इस बैटर को मैंने डाल दिया है। बहुत थोड़ा सा है, आप देख सकते हैं, और इतना ही काफ़ी है। शाम की हल्की फुल्की भूख जैसे लगती है तो इसलिए मैंने बना लिया और ध्रुव ने भी खा लिया था, इसको बहुत पसंद है चीला। तो इस चीले में आप बहुत कुछ डाल सकते हैं अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। उसकी उनकी कोई भी मनपसंद सब्ज़ी को आप चॉप करके बारीक बारीक मैश करके आप इसमें ऐड कर लोगे तो बच्चे को बहुत पसंद आता है और ध्रुव को ये बहुत पसंद है, तो मैं इसे खिला देती हूँ तीसरे दिन चौथे दिन। और इसमें पोहा भी डाल देती हूँ कभी-कभी। इससे क्या होता है बच्चे के बहुत ज़्यादा मतलब एनर्जी जो होती है वो मिलती रहती है बच्चे को। और इस तरह का फूड बना के हम बच्चों को खिलाएंगे तो उन्हें पता भी नहीं चलता है कि इसमें क्या-क्या चीज़ है, बस बेसन का टेस्ट आता है और कुछ नहीं। तो हल्का मैंने बस इसमें हल्का सा काला नमक डाला है, वाइट नमक नहीं डाला है, तो नमक तो कम ही डालती हूँ मैं। और अब मैं लगा लेती हूँ तड़का सब्ज़ी को। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं, मैं तरी वाली बनाने की सोच रही थी गोभी, इसीलिए मैंने सारा मसाला चॉप किया यानी ग्राइंड किया है ग्रेटर से। तो बारीक आपको लग रहा होगा, लेकिन फिर मैंने सोचा हस्बैंड को सूखी गोभी की ज़्यादा पसंद है सब्ज़ी, तो इसलिए मैं अभी सूखी ही बना लूँगी। और बस मसाले को भून लेती हूँ अच्छे से। टमाटर, प्याज और लहसुन वगैरह जो भी था साथ में सब कुछ डाल दिया है और एक साथ में ही सारा मसाला भुन जाता है तो गैस की बचत हो जाती है। तो जी शाम का टाइम हो गया था और हस्बैंड आ गए थे काम से, तो मैं यहाँ पे डिनर सर्व कर रही थी हस्बैंड के लिए। तो गोभी की जो सब्ज़ी है वो सच में बहुत टेस्टी बनी थी। बाकी इसमें मटर डालना मैं भूल गई थी और ध्रुव की वजह से ना मैंने मटर छुपा के रख दी थी। ये मटर देख लेता है तो सारी मटर बखेर देता है, इसलिए मैंने सारी मटर छुपा के रख दी थी, तो मैं सब्ज़ी में डालना ही भूल गई। और ये है कल का वीडियो। तो कल मैंने बनाया था rajmachawal। अभी जैसा कि होली का टाइम है तो इस टाइम पे अच्छा अच्छा खाने का मन भी होता है। और ये संडे का है, सॉरी, तो संडे में सुबह को मैंने ब्रेड पकौड़े बनाए थे, जिसका ब्लॉग आप सभी को मैंने सेंड किया था। और उसके बाद दोपहर के डिनर में, लंच में सॉरी, तो लंच और डिनर दोनों ही था ये हमारा। तो इसमें मैंने बना दिया था rajmachawal, जो कि मैंने रात को भिगो के रख दिए थे राजमा, और सुबह दोपहर को मैंने इसको तड़का लगाया था।
Looking past my reflection, thinking about what you mentioned. It was.
तो राजमे की रेसिपी और छोले की रेसिपी में कोई भी फ़र्क नहीं होता है। जैसे हम छोले बनाते हैं वैसे ही राजमा भी बनता है और दोनों खाने में भी सेम ही होते हैं। बाकी टेस्ट दोनों का थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होता है, बट, बट बहुत अच्छे लगते हैं। और ध्रुव ने आज राजमा बहुत अच्छे से खाया था, उसे पसंद आया बहुत ज़्यादा। मुझे नहीं पता था कि वो राजमा खाएगा, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने राजमा चावल बनाए थे तो उसने नहीं खाया थे, सिर्फ चावल चावल खाए थे। लेकिन आज का राजमा उसे काफ़ी काफ़ी अच्छा लगा और उसने खा लिया। तो बस यहाँ पे अभी मैं मसाला भून रही हूँ अच्छे से। और सिस्टर के मुझे कमेंट भी आ रहे थे कुछ बहनों के कि आप होली की गुजिया नहीं बना रहे हो और रेसिपी नहीं शेयर कर रहे हो गुजिया की, मटरी की। तो जी मैं बता दूं, देखिए खाने वाला तो कोई है नहीं घर में। बाकी होली पे मम्मी के घर भी जाएंगे हम लोग, तो मैंने सोचा है कि अभी मैं बनाऊं या नहीं बनाऊं, और हस्बैंड से अभी इस बारे में बात हुई नहीं है कि बनाना है नहीं बनाना है, क्योंकि मैं अकेला इतना सब नहीं खा सकती। और गुजिया वगैरह का ज़्यादा शौक़ भी नहीं है, उनको भी नहीं है, मुझे भी नहीं है। बाकी कुछ नमकीन वगैरह अगर बनानी होगी तो उसकी रेसिपी मैं ज़रूर डालूँगी, आप सब ज़रूर देख लेना। और कुछ नया ही बनाऊँगी अगर बनाऊँगी तो। बाकी अगर दही बल्ले की रेसिपी आपको देखनी है तो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी। अभी हाल ही में मैंने दही बल्ले की रेसिपी आप सभी से शेयर की थी। तो जी राजमा चावल अभी राजमा बन रहा है तब तक तब तक मैंने सोचा जो मलाई रखी हुई है चार पाँच दिन की, इसको भी निकाल लेती हूँ, क्योंकि अभी होली का सीज़न है और जो काम हो जाए टाइम पे वो ही अच्छा है, जितना जल्दी काम हो जाए, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और इस समय लेज़ीनेस भी बहुत आती है। तो इसलिए सुबह सुबह के टाइम पे जितना काम हो जाए उतना ही अच्छा है। तो मैंने बस मलाई को डाल दिया है मिक्सी जार में और इसे चला लूँगी थोड़ी देर में, और एक दो मिनट बस चला के ही इसमें मक्खन आ गया है। तो अभी जैसे हल्का हल्का गर्मी का सीज़न है तो इसमें आइस बहुत अच्छा काम करेगा और बिल्कुल चिल्ड वाटर अगर डाल के आप इसे चलाएंगे ना मिक्सी में, बहुत जल्दी मक्खन आ जाएगा। लेकिन मेरे पास इतना चिल्ड वाटर था नहीं, तो बस मैंने इस पर ऐसे ही नॉर्मल जो मेरे पास नल का पानी था वही मैंने डाल दिया और हल्का सा बस इसे हाथ से चला रही हूँ देखिए, और आराम से मक्खन आ जा रहा है। कोई भी झंझट नहीं है मक्खन निकालने का, आजकल बहुत बहुत इजी तरीके आ गए हैं मक्खन निकालने के। तो बस यहाँ पे घी भी बन जाएगा आज मेरा, और घी बन जाता है तो किचन का एक बहुत बड़ा काम निपट जाता है सच पूछो तो। तो यहाँ पे देखिए मक्खन आ चुका है, बहुत ही आसान है मक्खन लाना इस तरह से। तो जी राजमा बन चुका है, संडे का स्पेशल लंच। और बस मैं यहाँ पे थोड़ा सा सलाद काट लेती हूँ। तो हस्बैंड को मैंने फ़ोन किया था, वो कह रहे थे कि मैं कहीं गया हुआ हूँ अभी काम से, तो उनका संडे भी संडे नहीं होता है, रोज़ उनको काम होते हैं। तो बस मैं यहाँ पे अपने लिए लगा रही हूँ थाली, थोड़ा सा चावल ले लिया है और बस ले लिया है एक कटोरी राजमा। तो राजमा तो बहुत पसंद है मुझे भी।
और हस्बैंड को भी काफ़ी पसंद है, लेकिन आज उनका फेवरेट खाना मैंने बनाया है और वो ही नहीं है, तो कोई नहीं, शाम को खा लेंगे। और ध्रुव ने और मैंने खा लिया था लंच, तो आज का संडे स्पेशल लंच बनकर रेडी है, rajmachawal। आ जाइए आप सब भी खाने के लिए।
तो हे एवरीवन, लंच वगैरह हम लोगों का हो चुका है, डिनर। तो अभी मैं कर रही थी ब्लॉग का एंड, और ध्रुव गया है अभी खेलने के लिए नीचे, तो नींद आ रही है और टाइम हो रहा है साढ़े नौ बजने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो का एंड करती हूँ और मिलूँगी आप सभी से कल के एक अच्छे से ब्लॉग में। आई होप कि आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मिलूंगी आप सबसे कल के ब्लॉग में। बाय बाय, गुड नाइट। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।